ब्लाइन टेखन टेखनाजी आप करेंगे मांतनी इस टूटोरियल में हम देखेंगे के जॉज को क्रैक कैसे करते हैं सो जोज आप 40 मिनूट मोड पे एक्टिवेट कर लेंगे, करने के बाद आपको जोज को क्लोज कर देना होगा, इंसेट प्लस एक फोर से, और फिर आपको दुबारा जोज फोल्डर में जाना होगा, जाकर क्रैक फोल्डर को ओपन करना होगा, और वहाँ पर JFW की फाइल को हम देखते हैं, मैं इस फाइल को यहां से हम कॉपी करते हैं, फिर आपकी जो विंडो की फोर डिस्क है, उसमें जाना होगा, मेरे पास लोकल डिस्क सी है, तो आप सी ड्राइब में जाना होगा, आपको, जाने के पाथ, फ्रीडाम सेंटिक के फोल्डर को तलास करते हैं, अब हम यहां इसे ओपन करते हैं, फिर हम यहां से जोज तलाश करते हैं, तो इसके बाद फिर यहां पर जाउ 18 का फोल्डर होगा इसे ओपन करते हैं हम यहां पर अब हमने जाउ वहां से फाइल कॉपी कि थी यहां पर अभी हम इसे पेस्ट करते हैं हम इसे यहां पर रिप्लेश दे फाइल बटन पर क्लिक करते हैं अटमाटिक अड्मिनिस्ट्रेटर बटन पर भी क्लिक करते हैं का अब यहां पर कुछ भी प्रेस कर सकते हैं फिर वही पर आचुके हैं अब यहां अब अंब हम क्राइक पर ही आचुके हैं मुअ हम यहां पर My Certificate पर जाते हैं अब हम एंटर करते हैं तो यहां पर हम इस Certificate यह किस Purpose के लिए है वो बता रहा है सिंपल हम यहां से दो बाद टैब करेंगे और स्पेस या एंटर करेंगे हम यहां पर एंटर या स्पेस कर सकते हैं तो हम यहां पर Current User यहां पर Mention कर रहा है लेकिन हमें Down Arrow से Local Machine पर जाना है यहां पर स्पेस करना होगा नेक्स बटन पर Enter या स्पेस करना होगा यहां पर Down Arrow से Place All Certificate पर जाना होगा यहां पर भी आपको स्पेस से चेक करना होगा और टैब करते हैं यहां पर भी फिर टैब करना होगा ब्राउज ब्राउज बटन यहां पर स्पेस कर दे और आपको यहां से खिट डाउड लेना होगा तो आपको यहां पर रहते होगा टैब करना होगा ओकी बटन के लिए आप ब्राउज पर आगए फिर आपको टैब करना होगा नेक्स बटन पर आप आचुके है आपने जो भी यहां पर सिलिक किया है वो यहां पर बताएगा सिंपल आप इसे फिनिश बटन पर स्पेस करना होगा टैब से फिनिश कर जाते हैं स्पेस यह एंटर करते हैं अब हम यहां इसे ऑल टैफ फूर से क्लोज करते हैं अब मैं यहां इसे भी क्लोज करते हैं अब मैं यहां पर जॉस को स्टार्ट करते हैं यहां पर जॉस का हमें स्टार्ट टैफ विजिट आ चुका है क्लोज करते हैं ताकर तो स्क्रीन डीडर से यह स क्लोज करते हैं अब हम यहां से एटरफ बटाब करते हैं स्टार्ट टैफ डिफुका यह एप यहां पर यह स्पीड हमें बता देगा पहला आप्स्ट कितने रखनी होग है तो अगर आप 10-10% बढ़ाना या कम करना चाह रहे हैं तो page up या page down से कर सकते हैं या अगर आपको 1-1% बढ़ाना है तो आप या down arrow आप arrow से speed बढ़ा सकते हैं और down arrow से speed कम कर सकते हैं देखिए 16% 16% इसमें default 15 होता है अभी मैं आपको page up करूँगा तो 10% आगे चले जाएगा है 26% 26% तो अभी मैं आपको यहाँ पर क्योंके बता रहा हूँ तो मैं 16 ही रखूँगा ताकि आप समझ आए 25% 15% तो अब हम यहाँ पर टाइब करते हैं यहाँ पर आपको most होगा तो all पर down arrow से all पर लाना होगा तो फिर यहाँ पर टाइब करते हैं तो यहाँ पर आपको down arrow करना होगा तो यहाँ पर आपको down arrow करना होगा आपको characters and words इस पर रखते हुए फिर टाइब करना होगा इसी आपको not check ली रखना होगा क्योंकि अगर आप जबी भी music सुनेंगे तो आप अगर इसे check कर देंगे और आप कुछ भी महाँ पर press करेंगे तो automatic music की आवास कम हो जाएगी और jaws की आवास जादा हो जाएगी अगर आप चाह रहे हैं कि आप कुछ काम करते रहें और jaws speed मतलब jaws की आवास जादा है और music की आवास कम हो जाए तो आप इसे check कर सकते हैं तो tap करते हैं तो यहां पर हमें यह बता रहा है कि हम जाउस को start up में कैसे रखना चाहता है तो यहां पर आप start up मतलब jaws आपका जब ही ओपन हो तो automatically start हो जाए login for all user मतलब हर user के लिए jaws automatic start हो जाए तो आप यह select कर सकते है start jaws at the log on screen check box check the clear check mark press space bar alt plus s login screen पर रखना चाहरा है तो आप इसे select कर सकते है start app start jaws after log on for this user colon combo box always one of three total shift tap start start jaws after log on for all users check box not checked the check space check आपको यहां पर इसे check करना होगा login for all users पर so हम यहां से tap करते है start jaws after log on for this user colon combo box always one of three always यानि हमेशा automatically start हो जाए तो आप इसे check करना होगा never using the all user setting using the all user setting तो आप always पर ही रखना होगा tap run jaws from system tray check box not checked तो यह option आपको तप करमें आता है क्योंकि अक्सर हम कुछ काम करते हुए रहते हैं तो बीच बीच में jaws आपकी notification show होते रहती है तो हम इसी लिए इसे system tray में jaws को रखेंगे क्योंकि यह notification इसके हमें काम करते वाक्त परिशान ना रहे तो मैं यहाँ पर चेक करता हूँ फिर हम tap करते है अब हम यहाँ पर space करते है हम इसे कुछ नहीं करेंगे इसे भी auto पर ही रखेंगे तो आप layout केस तरीके से रखना चाहरे है अगर आप PC यूज़ कर रहे है तो desktop पर रखेंगे में अगर आप laptop यूज़ कर रहे है तो laptop रखेंगे देखेंगे laptop kinesis kinesis यह पता नहीं laptop क्योंकि हम laptop यूज़ करें तो हम laptop पर रखें इसे भी हम कुछ नहीं करेंगे इसे भी हम कुछ नहीं करेंगे इसे भी हम कुछ नहीं simple next creator button पर जाएंगे इसे भी हम default ही रहने देंगे tap access key speak all radio button पर ही रहने देंगे फिर टाप करते हैं tap verbosity level beginner highest radio button इसको भी कुछ नहीं करेंगे tap graphic verbosity all graphics radio button इसे भी default ही रहने देंगे tap let's back but tap next greater space rail trans हम यहां पर कुछ नहीं करेंगे simple finished अब यहां से next button आएगा और इसके बाद finish पर तो हम finish पर जाते हैं अब tap tap let's back tap next great space rail set tap enable tap reverse tap enable tap let's tap finish the space so friends हमारा tutorial यहां पर एक प्रताम पर पहुंचा है उमीद है कि आपको tutorial पसना होगा thank you and मिलते हैं किसी और tutorial में I hope you understand this tutorial please subscribe my channel please like this video please share this video join my whatsapp group my numbers 9 0 1 4 1 3 6 0 1 8 and 9 7 0 3 6 3 0 1 9 2 email address blindtech.info at gmail.com that is b l i n d t e c h info at gmail.com Q1 1 h T T T T T T T T झाल झाल